बहुत बहुत नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आप सभी का उत्कर्ष परिवार में। I hope आप सभी स्वस्थ होंगे। तो ये सप्ताह आपका दिवाली का सप्ताह है, आप सभी को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, लिखा हुआ है कौन होंगे भारत के इक्यावनवें मुख्य न्यायाधीश। तो इस समय जो हमारे करंट के Chief Justice हैं चंद्रचूड़ साहब, वो रिटायर हो रहे हैं नवंबर में, और उसके बाद नए Chief Justice आपके बनेंगे संजीव खन्ना, ऑनरेबल संजीव खन्ना। इक्यानवे Chief Justice होंगे और मात्र छः महीने के लिए अपना कार्यभार ग्रहण करेंगे। तो यहाँ हमें समझना ये है कि आखिर Chief Justice of India की नियुक्ति कैसे होती है और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे होती है। तो देखिए, Chief Justice of India की नियुक्ति की यदि हम बात करें तो शुरुआती दौर में ये परंपरा थी कि सुप्रीम कोर्ट के जो सबसे वरिष्ठ जज होंगे, उम्र में वरिष्ठता नहीं, कार्य में वरिष्ठता, उन्हें Chief Justice बनाया जाएगा। शुरुआत में जब भारत का संविधान लागू हुआ और 28 जनवरी 1950 को सुप्रीम कोर्ट का उद्घाटन हुआ, उसके बाद से लेकर ये परंपरा लगातार चलती रही। 1973 तक ये परंपरा चलती रही कि यानी सुप्रीम कोर्ट के अन्य न्यायाधीशों में जो कार्य में वरिष्ठ होता था उसे Chief Justice बनाया जाता था, मुख्य न्यायाधीश बनाया जाता था। लेकिन 1973 में इसका उल्लंघन किया गया, श्रीमती इंदिरा गांधी की सरकार ने इनका इसका उल्लंघन किया और तीन लोग वरिष्ठता क्रम में आगे थे, उनको Chief Justice के तौर पर स्वीकार न करके ए एन रे को Chief Justice बनाया गया। जबकि तीन लोग वरिष्ठता क्रम में आगे थे, एक थे जस्टिस सेलट, जस्टिस ग्रोवर और justice Hegde. Justice Selat, justice Grover और जस्टिस हेगड़े। ऐसा कहा जाता है कि सरकार इनसे इस बात पर नाराज थी कि केशवानंद भारती केस में ये खिलाफ में थे, यानी विपक्ष में थे। यानी सात छः से केशवानंद भारती का फैसला आया था और जिसमें से डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर, मूल ढांचे का सिद्धांत दिया गया था, और उन सात में से ये तीन जज थे। तो इससे सरकार नाराज थी, इस फैसले से सरकार नाराज थी, ऐसा कहा जाता है। और इस वजह से वरिष्ठता क्रम का उल्लंघन किया गया और ए एन रे को Chief Justice बनाया गया। एक बार और इसका उल्लंघन हुआ 1977 में, और उस समय वरिष्ठता क्रम में आगे चल रहे थे हंसराज खन्ना, जस्टिस हंसराज खन्ना, लेकिन जस्टिस हमीदुल्ला बेग को Chief Justice बनाया गया। खैर, दो बार इस वरिष्ठता क्रम का उल्लंघन किया गया, लेकिन 1993 में सेकंड जजेस केस आया, द्वितीय न्यायाधीश मामला, और द्वितीय न्यायाधीश मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह क्लियर कर दिया कि Chief Justice of India की नियुक्ति यानी भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति वरिष्ठता के आधार पर ही होगी। यदि आप सुप्रीम कोर्ट की बात करें मेरे भाइयों, तो भारत का सुप्रीम कोर्ट एक Chief Justice यानी एक मुख्य न्यायाधीश प्लस अन्य न्यायाधीश से मिलकर बनता है। ठीक है, स्टार्टिंग में जब संविधान लागू हुआ तो उस समय जो संख्या थी वो संख्या एक मुख्य न्यायाधीश थे प्लस सात अन्य न्यायाधीश थे। ठीक है, एक मुख्य न्यायाधीश प्लस सात अन्य न्यायाधीश। और संविधान में ये बात उल्लिखित थी कि जजेज की संख्या बढ़ाने का अधिकार संसद को होगा। आज आप देखते हैं तो एक मुख्य न्यायाधीश और ये संख्या बढ़कर कितनी हो गई है, 33। तो अभी जो आपका स्ट्रक्चर है वो 33 प्लस वन का है, यानी 33 प्लस वन का है। मुख्य न्यायाधीश कैसे बनेंगे? वरिष्ठता के आधार पर बनेंगे, ये बात क्लियर हुई सेकंड जजेस केस में। और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे होगी? तो भारत देश में सुप्रीम कोर्ट में अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति एक प्रक्रिया के थ्रू होती है जिसे कोलेजियम सिस्टम के नाम से जानते हैं या कोलेजियम प्रक्रिया के नाम से जानते हैं। तो कोलेजियम सिस्टम ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ही डेवलप की हुई एक प्रक्रिया है, कोलेजियम प्रक्रिया। कोलेजियम में chief justice of india यानी भारत के मुख्य न्यायाधीश प्लस चार वरिष्ठ न्यायाधीश कहाँ के, सुप्रीम कोर्ट के शामिल होते हैं। चार वरिष्ठ न्यायाधीश शामिल होते हैं। प्रक्रिया यह होती है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेज की नियुक्ति प्रेसिडेंट के माध्यम से होती है, यानी राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट के जजेज को नियुक्त करेगा, लेकिन किसकी सलाह पर? Chief justice of india, Bharat के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श पर राष्ट्रपति के द्वारा जजेज की नियुक्ति की जाएगी। लेकिन भारत का मुख्य न्यायाधीश चार वरिष्ठ न्यायाधीशों से सलाह लेकर परामर्श देगा। भारत का मुख्य न्यायाधीश के द्वारा जो परामर्श दिया जाएगा ये सिंगल कंसल्टेशन नहीं होगा, यानी एकल परामर्श नहीं होगा, यह चार वरिष्ठ न्यायाधीशों से सलाह लेकर परामर्श दिया जाएगा। ठीक है, और इसी प्रक्रिया को हम कोलेजियम सिस्टम के नाम से जानते हैं, यानी इसी को हम कोलेजियम प्रक्रिया के नाम से जानते हैं। यहाँ एक विशेष बात का ध्यान रखना है कि चार में दो व्यक्ति यदि किसी के नाम पर वीटो करते हैं, यानी किसी के नाम पर यदि दो जजेस असहमति जताते हैं, तो उस व्यक्ति के नाम की सिफारिश नहीं होगी। ठीक है, और जिन जज के नाम की सिफारिश हो रही है उनके लिए chief justice of india की सहमति होना जरूरी है। ये प्रक्रिया ऐसा नहीं है कि ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में थी, ना ही ऐसा है कि किसी कानून के द्वारा इस प्रक्रिया का निर्माण किया गया है, बल्कि इस प्रक्रिया को डेवलप किया गया सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के द्वारा, यानी सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों के द्वारा। इसके पीछे की कहानी यह है कि शुरुआत में संविधान में यह लिखा हुआ था कि राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों के परामर्श पर सुप्रीम कोर्ट के जज को नियुक्त करेगा। अब यहाँ पर परामर्श शब्द स्पष्ट नहीं था कि राष्ट्रपति पर परामर्श बाध्यकारी होगा या बाध्यकारी नहीं होगा, कौन से जज होंगे जिनकी सलाह ली जाएगी, तो लिखा जरूर था लेकिन ये प्रक्रिया स्पष्ट नहीं थी। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, फर्स्ट जजेस केस, प्रथम न्यायाधीश मामला। तो प्रथम न्यायाधीश मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का झुकाव कार्यपालिका की तरफ रहा। उन्होंने कहा कि यह परामर्श राष्ट्रपति के ऊपर बाध्यकारी नहीं है। अब जाहिर सी बात है कि जब परामर्श राष्ट्रपति के ऊपर बाध्यकारी नहीं है तो राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को कंसीडर करेगा, क्योंकि राष्ट्रपति समस्त कार्यों को मंत्रिपरिषद की सलाह पर करता था।
करता है। तो ऐसे में शुरुआती दौर में स्थिति यह रही कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की नियुक्ति के मामले में कार्यपालिका मजबूत रही, यानी सरकार ने जिसे चाहा वो सुप्रीम कोर्ट का जज बना। लेकिन इससे क्या हुआ कि इससे निष्पक्षता पर सवाल उठे, सुप्रीम कोर्ट की ट्रांसपेरेंसी पर सवाल उठे, क्योंकि जाहिर सी बात है कि शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत में अगर कार्यपालिका को ही अकेले अधिकार दे दिया जाएगा जजेस की नियुक्ति का, तो ऐसे में कार्यपालिका मनमानी कर सकती है, अपने लोगों को नियुक्त कर सकती है और जो उसकी तरफ पक्ष लेकर या पक्षपाती होकर कार्य कर सकते हैं, और ये जुडिशियल सिस्टम के लिए ठीक नहीं है। और ये कारण रहा कि जब ये मसला दोबारा उठा सुप्रीम कोर्ट में, उसका नाम है सेकंड जजेस केस 1993, और जिसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह स्पष्ट कर दिया कि जजेस की नियुक्ति राष्ट्रपति chief justice of india के परामर्श पर करेगा और chief justice of india दो वरिष्ठ न्यायाधीशों से सलाह लेकर परामर्श देंगे और यह परामर्श राष्ट्रपति पर बाध्यकारी होगा। सेकंड जजेस केस में यह क्लियर हो गया कि इस पैनल की बात राष्ट्रपति को माननी होगी। थर्ड जजेस केस आया 1998, और थर्ड जजेस केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श पर करेगा और भारत का मुख्य न्यायाधीश चार वरिष्ठ न्यायाधीशों से सलाह लेकर यह परामर्श देगा। और इसी तरह से इस कॉलेजियम प्रक्रिया का विकास हुआ, यानी कॉलेजियम प्रक्रिया का डेवलपमेंट हुआ। लेकिन क्या हुआ कि इस कॉलेजियम प्रक्रिया में भी कुछ दोष हैं, इस बात के आरोप लगे, भाई भतीजावाद के आरोप लगे, पक्षपात के आरोप लगे। तो ऐसे आरोपों से बचने के लिए और भविष्य में ऐसे आरोप न लगे, इसके लिए सरकार ने एक कदम उठाया। सरकार ने एक नई प्रक्रिया को जन्म दिया निन्यानवेवें संविधान संशोधन के द्वारा, जिसे एनजेएसी कहते हैं, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। यानी राष्ट्रपति जजेस की नियुक्ति एनजेएसी की सिफारिश पर करेगा। एनजेएसी एक पैनल होगा जिसमें शामिल थे भारत के मुख्य न्यायाधीश, विधि मंत्री, सुप्रीम कोर्ट के दो वरिष्ठ न्यायाधीश और दो प्रख्यात व्यक्ति। और जो दो प्रख्यात व्यक्ति एनजेएसी में शामिल थे, उन दो प्रख्यात व्यक्तियों को नियुक्त एक समिति की सिफारिश पर किया जाएगा। उस समिति में भारत के मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री और विपक्ष के नेता शामिल होंगे। एक बार समझिएगा, मैंने आपसे कहा कि कोलेजियम में जब भाई भतीजावाद और पक्षपात के दोष लगे तो नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा, निन्यानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा एक नई प्रक्रिया को डेवलप किया गया, that's your NJAC, national judicial appointment commission, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग। इसमें कौन-कौन था? इसमें थे भारत के मुख्य न्यायाधीश, chief justice of India, plus दो सीनियर जज, दो सीनियर जज यानी सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर जज प्लस आपके लॉ मिनिस्टर, लॉ मिनिस्टर यानी विधि मंत्री, एज वेल एज दो इमिनेंट पर्सन यानी दो प्रख्यात व्यक्ति। और ये जो दो प्रबुद्ध व्यक्ति या दो प्रख्यात व्यक्ति कौन होंगे, तो इनको नियुक्त करने के लिए एक समिति बनेगी, एक समिति के द्वारा इनको नियुक्त किया जाएगा और उस समिति में कौन-कौन शामिल होगा भैया? उस समिति में भारत के मुख्य न्यायाधीश प्लस विपक्ष के नेता, विपक्ष के नेता और प्राइम मिनिस्टर सम्मिलित होंगे और प्रधानमंत्री सम्मिलित होंगे। तो ये समिति जो आपकी है ये डिसाइड करेगी कि दो प्रख्यात व्यक्ति कौन होंगे और इस पैनल के सिफारिश पर जजेस की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, ऐसा तय हुआ। लेकिन मेरे भाइयों, ये मसला उठा फोर्थ जजेस केस 2015 में सुप्रीम कोर्ट में, चतुर्थ न्यायाधीश मामला। और चतुर्थ न्यायाधीश मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एनजेएसी को असंवैधानिक करार दिया, यानी अपनी न्यायिक समीक्षा की शक्ति का इस्तेमाल करते हुए निन्यानवेवें संविधान संशोधन को शून्य घोषित कर दिया या निन्यानवेवें संविधान संशोधन को असंवैधानिक करार दिया। कौन से केस में? फोर्थ जजेस केस में निन्यानवेवें संविधान संशोधन को असंवैधानिक करार दिया और कॉलेजियम को रिस्टोर कर लिया। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एनजेएसी कहीं न कहीं न्यायपालिका की स्वतंत्रता पर प्रहार करता है और न्यायपालिका की स्वतंत्रता मूल ढांचा है। और आप जानते हैं कि संसद संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, लेकिन संविधान के मूल ढांचे के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकती। इस डॉक्ट्रिन को आप डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर कहते हैं या मूल ढांचे का सिद्धांत कहते हैं। इसे केशवानंद भारती केस में प्रदान किया गया था। ठीक है, तो कॉलेजियम को फिर से रीस्टोर कर लिया गया फोर्थ जजेस केस में। तो इस समय हमारे भारत देश में सुप्रीम कोर्ट के जजेस को और हाई कोर्ट के जजेस को कॉलेजियम प्रोसेस के थ्रू यानी कॉलेजियम प्रक्रिया के थ्रू ही नियुक्त किया जाता है। जैसे सुप्रीम कोर्ट में इस समय 33 अन्य न्यायाधीश हैं, तो उनको कैसे नियुक्त किया गया है? कॉलेजियम के थ्रू। कॉलेजियम में कौन-कौन होता है? Chief justice प्लस 4 अन्य न्यायाधीश। Chief justice जजेस के नाम का परामर्श देते हैं राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति को ये परामर्श वो अकेले नहीं बल्कि 4 वरिष्ठ की सलाह पर देते हैं, और राष्ट्रपति इस परामर्श के आधार पर नियुक्ति करता है। हालांकि राष्ट्रपति पर यह परामर्श बाध्यकारी होता है। ठीक है, और Chief justice की नियुक्ति की यदि बात करें तो अन्य न्यायाधीशों में ही जो कार्य के आधार पर वरिष्ठ होता है, वर्क एक्सपीरियंस ज्यादा होता है, उन्हें Chief justice नियुक्त किया जाता है। ठीक है, तो मेरे भाइयों, हमारे उत्कर्ष परिवार के द्वारा इस दिवाली पर आप सभी के लिए प्रस्तुत किया गया है धमाका ऑफर। ठीक है, जिसमें 24 तारीख से लेकर यानी 24 अक्टूबर से लेकर 3 नवंबर तक उत्कर्ष बुकशाला पर अगर आप सिविल सर्विसेज की किताबों को परचेज करते हैं तो आपको अप टू 80% तक का डिस्काउंट मिलेगा, यानी 80% तक का डिस्काउंट आपको मिलेगा यदि बुकशाला पर आप सिविल सर्विसेज की किताबों को परचेज करते हैं तो। दूसरा ऑफर आपके लिए ये है कि यदि आप सिविल सर्विसेज की किसी भी कोर्स में इनरोल करते हैं, सिविल सर्विसेज की किसी भी ऑनलाइन, ऑनलाइन कोर्स में यदि आप इनरोल करते हैं तो ट्रिपल धमाका ऑफर चल रहा है। सबसे पहला, आपको 90% तक का डिस्काउंट मिलेगा, पहली बात।
और दूसरी बात, तीन महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको मिलेगी। और यदि आप लाइव फ्रॉम क्लासरूम कोर्स में इनरोल करते हैं तो उसके साथ Recorded Course आपको फ्री दिया जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ हमारे उत्कर्ष परिवार के द्वारा UPSC Prelims Test Series शुरू की गई है ट्वेंटीथ ऑफ अक्टूबर से, 20 अक्टूबर 2024 से। और इसमें पेपर फर्स्ट के 29 टेस्ट हैं, यानी उनतीस टेस्ट है पेपर फर्स्ट का जो कि जीएस का है, और पेपर सेकंड का सीसैट के आठ टेस्ट है। ये हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों है। तो इस टेस्ट को आप परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि सफलता में सबसे ज़्यादा सहायक, खासकर सिविल सर्विसेज में सबसे ज़्यादा सहायक रोल अगर किसी का होता है तो टेस्ट सीरीज का होता है। और इस समय ऑफर के तहत जो इसका प्राइस चल रहा है वो चार हज़ार चल रहा है। इसका नाम है प्रारब्ध 2025 UPSC Prelim Test Series। ये आप उत्कर्ष एप्लीकेशन पर देखेंगे तो इसी तरह से लिख कर आएगा। इसमें कुल सैंतीस टेस्ट हैं। तो चलिए इसी के साथ आज के इस सेशन को विराम देते हैं। आप सभी को एक बार फिर से दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्कार।